Idioms और फ्रेजेस का ये अपना सेट नंबर टू रहेगा। आज लगभग पचास इडियम्स और फ्रेजेस देखने हैं, कल वाली क्लास में सेवेंटी फाइव देख चुके थे। तो पचास के लिए कितना टाइम लगाएं, सेट करें? पच्चीस तो ज़्यादा हो जाएगा पचास के लिए, बीस लगाते हैं, बीस मिनट में पचास करेंगे। चलो, कम रेन और शाइन, चाहे किसी भी कोई भी कंडीशन हो, मुझे तो ये काम करना है, तो under any, at any cost, under any circumstances. Be glad to see the back of, be glad to see the back of, कौन सा बता रहे हो? सेकंड वाला, बी। सी वाला हमारे यहाँ पे सही हो जाएगा। किसी के जाने पर जब अच्छा लगता है तो be glad to see the back of. <laughs> हाँ, उन्होंने सीधे ही वो दे दिया। Seventy eight, once bitten twice shy. Hindi में जो कहावत है इसकी वो कि दूध का जला जो है छाछ भी फूंक फूंक कर पीता है। बी वाला होगा, बी वाला होगा। An unpleasant experience induces caution, कुछ गड़बड़ हो जाए तो अगली बार से अपन कॉशन लेते हैं, वो है once bitten twice shy. Up in arms, up in arms, C correct है। एंग्री अबाउट समथिंग, बिल्कुल लड़ने झगड़ने पर उतारू हो जाना, angry about something, up in arms. Stir up a hornets hornet's nest, repeat हो रहा है, कई बार आ चुका है। प्रोवोक ट्रबल, अपने लिए और मुसीबतें खड़ी कर लेना। मधुमक्खी के छत्ते पर पत्थर मार देना, वो वाला। प्रोवोक होता है, प्रोवोक और इन्वोक अलग अलग चीजें होंगी। प्रोवोक उकसाना हुआ, इन्वोक हुआ जगाने जैसा, आ, आ, किसी चीज को, हाँ मतलब जगाने जैसा वो नहीं कि नींद से जगा दिया, इन्वोक, हाँ उसके अंदर की चीज को बाहर लाना, इन्वोक करना, जगाना। आ, जैसे कि अपने जो जामवंत जी थे, उन्होंने हनुमान जी की जो शक्तियां थी उनको इन्वोक किया था, उसको जागृत किया था, बाहर लाए थे, इस तरह से। <laughs> Action speak louder than words, बहुत पता नहीं कितना पुराना है तो।
What you do reveals the real you. आप कह रहे हो बी वाला, what you don't say is what you are. नहीं नहीं, ए वाला करेक्ट हो जाएगा ना, जो आप what you, what you reveal, what you do reveals the real you. आपके जो काम है वो आपके शब्दों से ज़्यादा अच्छा आपका जो भी है कैरेक्टर है, वर्क है, उसको प्रोजेक्ट करते हैं। पीस ऑफ केक, ये तो है ही piece of cake, <laughs> something easy. A dime a dozen, a dime a dozen, आप कह रहे हो अनकॉमन, इसका अपोजिट हो जाएगा very common. A a dime a dozen, dime वही चिल्लर विल्लर जैसा कुछ होता था पुराने जमाने में। Couch potato, couch potato lazy person, correct. Bite off more than one can chew, हाँ जरूरत से ज़्यादा वाला कुछ। Option D, to take more than one can deal with, जरूरत से ज़्यादा। Like talking to a brick wall, दीवार से बात करने जैसा। इनअटेंटिव करेक्ट है, inattentive. To have a gut feeling, gut feeling, जब एग्जाम में, जब एग्जाम में सवाल का आंसर नहीं आता तो अपन गट फीलिंग से आंसर करते हैं ना, तो वो होता है instinct, intuition, option number D. Pull yourself together, second सही है, रिगेन कंपोजर, है ना, पुल योरसेल्फ टुगेदर, अपने आप को वापस सही स्थिति में लाना। ये आपका ब्रेकअप हो गया तो फिर बोला जाएगा कि भैया pull yourself together. <laughs> Add insult to injury, आग में घी, ये वाला ऑप्शन नहीं ठीक लग रहा है। Make a bad situation even worse. Not mince your words, ये रिपीट हो रहा है, आई थिंक अभी वाले मेंस में ही आया था सीजीएल 2020 में। Not mince words, और not to have clarity बता रहे हो, नहीं नहीं नहीं, नॉट मिन्स वर्ड्स का मतलब होता है कि जो है बात को अपनी सीधी सीधी बोल जाना बजाय घुमा फिरा के बोलने के। तो option C, state your opinion clearly, not mince your words, ना मतलब लिपा पोती करके नहीं बोलना, सीधे सीधे बोलना। रब द रॉन्ग वे, कौन सा? एनॉय समवन, करेक्ट हो जाएगा। रब द रॉन्ग वे मतलब उसको जबरदस्ती तंग करना, परेशान करना, छेड़ना, एनॉय करना। To fall on deaf ears, भैंस के आगे बीन बजाना। To be ignored, to be ignored, कि आप कुछ भी कहते रहो उसको कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हाँ, अब जैसे ढीठ बच्चे रहते हैं कि जो माँ बाप जो है बोल बोल के परेशान हो रहे हैं, बच्चे सुन ही नहीं रहे, कर ही नहीं रहे हैं, उस तरह का to fall on deaf ears. तो उसको अपन उस भैंस वाले एग्जाम्पल से रिलेट कर सकते हैं कि चाहे जितनी बीन बजा लो कोई फर्क नहीं पड़ता, उसको इग्नोर करती रहती है भैंस अपने को। Eat humble pie, eat humble pie, आप कह रहे हो D, admit that you are wrong, ये करेक्ट हो जाएगा। ईट हम्बल पाई। नॉइजी से तो कोई लेना देना नहीं होगा इसका। ईट हम्बल पाई का मतलब हो कि अपनी गलती को स्वीकार कर लेना। Let off the hook, off the hook, allowed to escape from blame, ये करेक्ट है। सी आपका बिल्कुल सही है ना। Off the hook, off the hook को ऐसा समझ सकते हो कि किसी के आपने कॉलर पकड़ ली मारने पीटने के लिए और फिर आपने जाने दिया कि अच्छा जा, तो अलाउड टू एस्केप। हुक ये वगैरह कहाँ से आता है कि जो मछली को कांटा वांटा डालते हैं ना, तो वहां से पकड़ ले, पकड़ के आपने फिर वापस छोड़ दिया उसको। पार्थियन शॉट, ये बड़ा नया है और कह रहा है victory, victory praise say good bye, parting, parting hit. Parthian shot इसका होगा ए, पार्टिंग हिट। पार्टिंग हिट कैसे एक्सप्लेन करें, जैसे पहले की जो लड़ाइयाँ होती थी तो उसमें जो जीतने वाला जो साइड रहता था, हारने वाले को कुछ मार, कुछ जैसे एग्जांपल करो कि आपकी किसी से लड़ाई हो जाए और आप उससे जीत रहे हो, डोमिनेट कर रहे हो, तो आप उसको ज़्यादा ना मार पीट के एक थप्पड़ मार के आ जाओ, मतलब उसको नीचा दिखा के आप आ जाओ वापस, पार्टिंग हिट। और, और किस तरह से बोलें कि किसी मतलब आपकी गर्लफ्रेंड से या किसी से आपकी मान लो कि लड़ाई हो गई और वो आपको बोल दे कि दोबारा से, दोबारा से आप कभी, तुम मुझे कभी फ़ोन मत करना, ऐसा बोल के वो चल दे, तो उसने आपको एक पार्टिंग हिट दे दिया, ना, जाते जाते पेल गई <laughs> कि अब दोबारा फ़ोन मत करना। <laughs> पार्थियन शॉट उस तरह से कि जा, अपने अपना एक मार्क छोड़ के जाना किसी पे, डोमिनेंट उसमें। Once in a blue moon, बहुत आसान।
ऐसी कुछ चीज़ जो बहुत रेयरली होती हो, कभी कभार एकदम, तो स्केरी तो नहीं, rarely, option C. To leave someone in the lurch, to leave someone in the lurch, D correct है, किसी को मुसीबत के समय में अकेला छोड़ देना। Desert someone in his difficulties, correct. Get something off your chest, get something off your chest, हाँ वही वाला है, वही वाला है, सीन, सीने से बोझ हटा दो, मतलब, सीने से अपना जो भी बोझ है उसको हटाना। तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन लगाएँ? सी करेक्ट है। Express something that has been worrying you, ऐसी कोई चीज़ आपको परेशान कर रही थी और आप किसी को बोल नहीं पा रहे थे, तो अब आपने उसको बोल दिया। Getting, get something off your chest. Plain as day, plain very simple and easy to do, A वाली करेक्ट होगा इसमें। वेरी ऑब्वियस अंडरस्टैंड, सी वाला ऑप्शन भी वैसा लग रहा है यार यहाँ पे। ए और डी तो हटेगा, अब बी और सी में से कैसे डिसाइड करें? ओ सॉरी, ये हटेगा। अब ए और सी में से कैसे डिसाइड करें? प्लेन एज डे, बहुत क्लोज आ गए ऑप्शन दोनों ये। Very obvious and easy to understand या very simple and easy to do, दोनों ही बता रहे हैं कि आसान है। प्लेन एज डे, हम्म, अब इससे सेंस कैसे डिसाइड करें, ये दिक्कत आ रही है। Plain as day, very simple and easy to do या very obvious and easy to understand, ये हो गया ट्रिकी। दोनों ऑप्शन बहुत क्लोज आ गए इसमें। Plain as day, very obvious and easy, मैं होता तो सी वाला लगा के आता, समझने में जो आसान हो। Plain as day, very simple. A वाले में भी कोई बहुत बुराई नहीं है, मोटे तौर पे दोनों एक जैसे ही हो रहे हैं। ऐसी चीज़ बताना चाह रहे हैं जो कि आसान हो, अब वो करने में या समझने में, अब ये कैसे डिसाइड हो, ये हो गया, फंस गया इसमें। ए और सी, इसको मार्क करेंगे सवाल को, देखेंगे डीप में। Call a spade a spade, ये तो रिपीट हो रहा है। बी आप कह रहे हो say the truth about something even if it is not pleasant, बाकी ऑप्शन तो बेकार है, यही वाला सही हो जाएगा। सही को सही ठहराना, भले सामने वाले को पसंद ना आए। Be behind the times, और कह रहा है ए बी वेरी ओल्ड, होगा तो कुछ पुराने से ही संबंधित, लेकिन डी भी, डी भी एक ऑप्शन देखो। बी वेरी ओल्ड का मतलब हो जाएगा कि आप पुराने हैं, मतलब आप, अम, बुजुर्ग हो गए, और बी ओल्ड फैशन का मतलब हाँ ये हो जाएगा बी ओल्ड फैशन, अपने समय से पुराने फैशन का होना, be behind the times. Look before you leap, careful से संबंधित कुछ होगा, है ना। लुक बिफोर यू लीप, कुछ करने से पहले सोचना विचारना, ऐसा कुछ आ रहा है इसमें। Think your carefully, carefully of the consequences, pull, pull someone तो ये नहीं होगा। Caution others before taking a step या प्रिपेयर योरसेल्फ, ये तो होगा ही नहीं। Caution others before taking a step, look before you leap, D वाला लगा देंगे इसमें तो। To think carefully of the consequences, कुछ होने से पहले उसके बारे में सब कुछ सोचना विचारना। Chill out, to calm down, fight और एंग्री और नर्वस तो होगा ही नहीं कहीं से कहीं तक। Chill out, option A. Cool it, to relax, to relax. Go off at, at a tangent, go off at a tangent, go off at a tangent. आपको बी लग रहा है, हाँ, अपने रास्ते से भटक जाना, ऑप्शन नंबर बी। तो सब जैसे कि अभी इंग्लिश देख रहे हैं और अभी ऐसे पता नहीं कहीं से तो अभी रीजनिंग की बात निकल आए, तो हो जाएगा अपने टॉपिक से ऑफ द टेंजेंट। तो चेंज द सब्जेक्ट इमीडिएटली, तो जो भी बातचीत हो रही हो उससे एकदम अलग ही कहीं दिशा में चले जाना, कुछ और ही बताने लगना या बोलने लगना। मेक अ बी लाइन, एक सीधी रेखा में, करेक्ट है, गो स्ट्रेट। लुक आफ्टर बहुत कॉमन है। Take care, take care of, किसी का ख्याल रखना। Flying off the handle, daydreaming, having lofty ideas, flying away, being launched from handle. क्या ऑप्शन है डी वाला, क्या मीनिंग है इसका? <laughs> आप कह रहे हो बी, हैविंग लॉफ्टी आइडियाज। क्या होता है लॉफ्टी? लॉफ्टी होता है बड़े बड़े ख्याल रखना। लॉफ्टी, लॉफ्टी, लॉफ्टी माउंटेन्स के साथ भी प्रयोग में आता है, ऊंची ऊंची जो चोटियां होती हैं पहाड़ों की, लॉफ्टी माउंटेन्स उनको भी बोलते हैं। फ्लाइंग ऑफ द हैंडल का मतलब होगा सडनली बिकम एनरेज, एकदम से गुस्सा आ, आ जाना। Option C, flying off the handle. To cost an arm and a leg, Cost an arm and leg. कोई चीज़ बहुत महँगी हो ना, ना कहता किडनी बेच के फ़ोन लेगा अगर एक लाख का लेगा तो, है ना, <laughs> वही वाला। <laughs> बहुत expensive, to cost an arm and a leg. Sleep on it, make a decision immediately, wrong decision, prefer to sleep <laughs> then take action. C वाला तो नॉनसेंस हो गया। To wait before making a decision, sleep on it. आप कह रहे हो डी नहीं होगा, स्लीप ऑन इट, किसी चीज़ पे बहुत ग-, हम्म, आप कह रहे हो बी, रॉन्ग डिसीजन वाला नहीं होता। स्लीप ऑन इट का मतलब होता है किसी चीज़ पे आप बहुत गहन सोच विचार कर रहे हो, उसकी वजह से चीज़, उसकी वजह से चीज़ डिले हो जाए, कि, कि कोई डिसीजन लेना था, आज लेना था, लेकिन आप जो है उसको आपने होल्ड पर रख लिया, उस पर सोच विचार ही कर रहे हो अभी तक, तो ये हो जाएगा अपना D, wait before making a decision. Keep your shirt on, keep, keep your shirt on को इस तरह से समझ सकते हैं कि ये, uh, बोलते हैं ना लड़ाई झगड़े में कह रहे भाई ठंड रख, वो कीप योर शर्ट ऑन, तो to remain cool, option B. भाई गुस्सा मत करो, शांति बनाए रखो, ठंड रखो, तो वो होगा अपना keep your shirt on. Take something with a pinch of salt. Pinch of salt के और भी दो तीन बनते हैं, नहीं वो ग्रेन के साथ बनते हैं, टेक विद अ ग्रेन। यहाँ पे क्या करें, to take something with a pinch of salt. किसी ने जैसे आपसे कुछ बोला, कुछ रिकमेंड किया, तो आप उसकी बात को बिल्कुल हंड्रेड परसेंट एग्री नहीं करोगे, उसको सोचोगे कि यार जो बोला वो सही भी है कि नहीं ना, इवेल्युएट करोगे। D, option D, to believe only part of something. To take something with a pinch of salt, कि किसी ने बताया कि भाई दुनिया जो है वो तो गोल नहीं है, वो तो फ्लैट है, तो आप एकदम भरोसा नहीं कर लोगे, आप बोलोगे यार पता नहीं सही बोल रहा है गलत बोल रहा है, वेरीफाई करते हैं चलो इसको, तो ये हो जाएगा to take something with a pinch of salt. The straw that broke the camels, the straw that broke the camels. Strength continue without a first to be last in the series of event, to undertake a difficult journey, cross a desert, to make a wish for an escape from existing conditions. क्या लगाते एग्जाम में?
The straw that broke the camel. कुछ ऐसा हो गया जिसके बाद बात बिगड़ गई, आगे कंटिन्यू नहीं हो सकी। ऑप्शन नंबर बी होगा यहाँ पे। To be last in the series of events leading one to feel that it is intolerable, कि भाई अब नहीं हो सकता, हद हो गई, अब इससे ज़्यादा वो और नहीं झेलेंगे, जो भी था उसको अब आपने रोक दिया। Upset someone's apple cart, upset someone's apple cart. दोस्त लोग गोवा जाने की मस्त प्लानिंग बना रहे थे, आपने उसको चौपट कर दिया। <laughs> C, option number C, doing something that fails someone's plan. Come hell or high water, ये तो पहले वाले जैसा लग रहा है, पहले भी ऐसा कुछ आया था, चाहे जो हो जाए, एट एनी कॉस्ट वाला। यहाँ पे लगा देंगे in spite of any obstacles, चाहे कितनी भी मुसीबतें आए। Out of bounds, out of bounds limit से बाहर हो जाना कोई चीज ना, limitless, out. Keep up appearances, पाँच मिनट का टाइम बढ़ा लेते हैं, पाँच मिनट तो। कीप अप अपीयरेंसेस, आप कह रहे हो A, to pretend to be happier or richer so as to conceal the real situation, to spend a lot of time appearances leading to fashion, deliberately appear shabby and not dress well, to waste a lot of money shopping and not bother. ये यहाँ पे सही हो जाएगा। कीप अप अपीयरेंस का मतलब अंदर से आप बहुत दुखी हो या जो भी आपके साथ समस्या है, लेकिन बाहर दुनिया को आप सब कुछ सही दिखाना चाह रहे हो। Keep up appearances. In the blink of an eye, एकदम तुरंत, पलक झपकते, within a very short period of time. B. Hats off to someone, ऐसा ही कल भी एक आया था, you had announce, हाँ वही वही वाला, रिस्पेक्ट देने के लिए है ना कुछ, डी वाला करेक्ट हो जाएगा। बहुत अच्छा काम किया तो लोग तो हेड्स ऑफ बोलते भी हैं, बोलचाल में भी अपन लोग बोलते हैं हेड्स ऑफ टू you, कि आपने बहुत अच्छा काम किया। बैक इन सैडल, सैडल क्या होता है? रिपीट हो रहा है, घोड़े का पीठ पे वाला सैडल होता है, फिर मुंह वाला ब्रिडल होता है, और जो पैर रखने वाला था वो भी कुछ होता है, वो मैं भूल गया पैर रखने वाला क्या है। <laughs> हाँ, एस पी यू आर, अच्छा, स्पीड बढ़ाने वाला नहीं, नहीं उसकी नहीं बात कर रहा हूँ। एक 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 आया था घोड़े से संबंधित, पता नहीं क्या था वो क्वेश्चन था, ऐसे वर्ड्स दिए थे। सैडल था जो पीठ पे बांधते हैं घोड़े की, ब्रिडल था जो मुंह पे बांधते हैं, और घुड़सवार जहाँ पे दोनों पैर रखता है ना, वो उसका भी कुछ नाम होता है, उस बारे में आइडिया नहीं है। हम्म, अच्छा चलो, रेज्यूम ड्यूटी करेक्ट हो जाएगा, B, back in the saddle, वापस अपने काम पे लौटना। वैनिश इनटू द एयर आसान है, हवा हो जाना, कंप्लीटली डिसअपियर, गायब हो जाना, vanish in vanish into the air. चलिए डाइल्यूट, हाँ डिजोल्व वगैरह तो वही हो जाएगा, पर हाँ हुआ तो, पर सी थोड़ा बेटर लग रहा था, एक नज़र में पढ़ते पसंद आ गया, कंप्लीटली गायब हो जाना। Touch all bases, include everything, आपका आंसर बिल्कुल सही है। टच ऑल बेसिस मतलब सब में से थोड़ा थोड़ा पूरा ले लेना, सबको कवर कर लेना, touch all bases. Cut to the chase, cut to the chase, direct point पे आना, फालतू फालतू की बातें नहीं करना, सीधा पॉइंट पे आना। यहाँ पे हो जाएगा important, leaving the outer detail, option number A, first वाला हो जाएगा। Keep a civil tongue, keep a civil tongue, ठीक ही लग रहा है, है ना? क्या ऑप्शन लगा देंगे? ए वाला लगा देंगे, स्पीक विथ ग्रेट पोलाइटनेस, अपनी भाषा जो है अच्छी रखना, गाली गलौज ना रखना, उसमें पोलाइट बोलना, अच्छे शब्दों का प्रयोग करना। आज का आखिरी, every cloud has a silver lining. आप कह रहे हो D, something interesting is there in any colourful situation. Colourful situation, अच्छा कल आया था आपके लिए, इसके लिए shot in the dark idiom, तुक्का लगाना।
और कह रहा है A something irritating is there in the joyous situation. नहीं, every cloud has a silver lining का मतलब होता है कि, कि बहुत मुश्किल समय में भी कुछ अच्छा खोज लेना या उसमें भी कुछ अच्छा होने का एक्सपेक्ट करना, कि एकदम खराब समय में भी कुछ ना कुछ तो अच्छा होता ही है, ऐसा कुछ। एवरी क्लाउड यहाँ पे बता रहा है कि एकदम संकट के बादल छाए हुए हैं और सिल्वर लाइनिंग का मतलब है कि उसमें कुछ अच्छा होने की उम्मीद। तो प्रॉमिस एनी ये हो जाएगा B, something promising is there in any difficult situation, खराब सिचुएशन में भी कुछ अच्छा होने की उम्मीद। Every cloud has a silver lining. अच्छे हैं, बहुत सारे और भी थे, जब मैं इसको कंपाइल कर रहा था तो रिपीट बहुत हो रहे थे। एक चीज़ मैंने ये नोटिस करी, as it is idioms repeat हो रहे हैं, एटलीस्ट टेन थे जो कि रिपीट हो रहे थे, और वो भी एक ही ईयर के अंदर। तो ये बहुत एक एडवांटेज जैसा हो सकता है अपने लिए, और बहुत ज़्यादा ईडियम्स है भी नहीं। अगर पिछले तीन एक साल के देखेंगे तो अराउंड फोर हंड्रेड लगभग में या थ्री हंड्रेड लगभग में ख़त्म हो जाएंगे। एटलीस्ट अगर अभी तक कुछ नहीं देखा हो ईडियम में तो प्रीवियस ईयर तो करना ही करना है, और प्रीवियस ईयर भी जो छोड़ दिए तो फिर एग्जाम में दिक्कत हो जाएगी।